Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं one tuck blouse 32 size, जिसके लिए हमने साड़ी का ब्लाउज पीस लिया है और इसके साथ मैंने लाइनिंग वन मीटर ली है। सबसे पहले हमें मेन फैब्रिक में कटिंग करनी है, तो कपड़े को पहले हमें रॉन्ग पोजीशन में रखना है। लेंथ वाइज कपड़े को फोल्ड करेंगे। अब हम कपड़े को मेज़र करेंगे और इसमें से हम अपने स्लीव्स के लिए कपड़ा अलग से कट करके रख लेंगे। इसमें कपड़े की जितनी लेंथ है उसमें से हमें एट इंचेस मार्क करना है अपने स्लीव की लेंथ। और बाकी के हिस्से में हमें फ्रंट और बैक की कटिंग करनी होगी। पहले हम स्लीव्स को अलग कट कर लेंगे। स्लीव्स के पार्ट को मैंने कट कर लिया है। अब हमें बैक पार्ट को कट करना है। बैक साइड की लेंथ 14 इंचेस रेडी है, जिसमें हमें वन इंच एक्स्ट्रा लेना है, आधा इंच सिलाई ऊपर के लिए और आधा इंच सिलाई नीचे के लिए। 15 इंचेस पे निशान लगा देना है। और यहाँ पर शोल्डर के लिए हम सिक्स इंचेस मार्क करेंगे। ये थर्टी टू साइज़ ब्लाउज़ है तो हम शोल्डर सिक्स इंचेस ले रहे हैं। सेम लेंथ हमें आर्मोल के लिए लेनी है। चेस्ट का निशान लगाएँगे। चेस्ट थर्टी टू इंचेस है, जिसका हमें वन फोर्थ करना है, जो होता है एट इंचेस। इसमें डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन लेंगे, जो होता है nine and half. Total nine and half में निशान लगाना है। वेस्ट का निशान लगाएँगे। वेस्ट यहाँ पर ट्वेंटी एट इंचेस है, जिसका वन फोर्थ सेवन इंचेस होता है। प्लस वन इंच हम डार्ट के लिए लेंगे, जो बैक साइड में लगाएँगे, और डेढ़ इंच हम सिलाई मार्जिन लेंगे। टोटल हम यहाँ पर नाइन एंड हाफ मार्क करेंगे और इन पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर प्लेट के लिए हम थ्री पॉइंट फाइव में निशान लगाएँगे और प्लेट की जो लेंथ रहेगी हमारे फोर इंचेस है, उसको हम मार्क करेंगे। दोनों तरफ आप हाफ हाफ इंच की मार्जिन लेंगे। अब हम आर्म होल की तरफ से वन इंच मार्क करते हुए निशान लगाएँगे और यहाँ पर हम बैक आर्म होल के लिए शेप बना लेंगे। नेक विड्थ यहाँ पर 2.25 इंचेस लेना है और नेक की डिपनेस यहाँ पर मैं सिक्स इंचेस लूँगी। नेक के लिए हमें यहाँ पर राउंड शेप ड्रॉ करना है।
यहाँ पर शोल्डर के लिए करीब क्वार्टर इंच डाउन मार्क करना है। पैटर्न को अब हम कट कर लेंगे। कटिंग हो चुकी है, अब हमें फ्रंट पार्ट को कट करना है। तो इस पैटर्न को हमें कपड़े के ऊपर वैसे ही रखना है जैसे हमने बैक पार्ट को कट किया था। देखिए यहाँ से हमें हुकाई पट्टी के लिए हाफ़ इंच का मार्जिन छोड़ देना है और बाकी की जो मार्किंग है हमें सेम एज it रखनी है। यहाँ पर फ्रंट नेक के लिए हम निशान लगाएँगे। फ्रंट नेक की डिपनेस यहाँ पर मैं same as it is six inches mark करूँगी और राउंड शेप लूँगी नेक के लिए। पैटर्न को हम अभी हटा लेंगे। अब हम फुल बस्ट मार्क करेंगे। शोल्डर से होते हुए हम नाइन इंचेस मार्क करेंगे। नाइन इंचेस पे एक निशान लगा देना है। और देखिए यहाँ से हुकाई पट्टी के लाइन से हमें फोर इंचेस मार्क करना है और इन दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर लेंगे। प्लेट की दोनों तरफ़ से हमें निशान लगाना है। डेढ़ इंच की प्लेट हम लेंगे तो एक साइड में हम पॉइंट सेवन फाइव इंचेस को मार्क करना है। टोटल डेढ़ इंच की प्लेट है। इस तरह से प्लेट के लिए हम लाइन बना लेंगे। प्लेट के निशान हमने लगा ली है। अब हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। हुकाई पट्टी के लाइन से ही हमें चेस्ट की मार्किंग करनी है। एट इंचेस हम चेस्ट के लिए लेंगे। वेस्ट की मार्किंग करनी है। वेस्ट का वन फोर्थ करेंगे, सेवन इंचेस पे मार्क करेंगे। अब हम डेढ़ इंच की प्लेट जो लिए थे उसको हम डेढ़ इंच यहाँ पर ऐड करेंगे और extra one and half inch हम सिलाई मार्जिन लेंगे। अब इन सभी पॉइंट्स को हम मिला लेंगे। चेस्ट के लिए हम extra one point five inches लेते हुए यहाँ पर दोनों पॉइंट्स को मिला लेंगे। फ्रंट आर्म होल में हमें शेप देना है तो इसके लिए हम चेस्ट लाइन से अंदर मार्क करेंगे और आर्म होल लाइन से इस तरह से हमें अंदर की तरफ़ वन इंच मार्क करते हुए एक स्लाइंट लाइन बना लेंगे और इसी के अंदर से हमें फ्रंट आर्म होल के लिए शेप बनानी है। फ्रंट आर्म होल के लिए हमने शेप बना लिया है। अब हम पैटर्न को भी कट कर लेंगे। यहाँ पर कटिंग हो चुकी है। अब हमें प्लेट को कट करना है। तो देखिए निशान के अकॉर्डिंग हमें कट करनी है, लेकिन ऊपर से जो निशान हमने लगाई थी उसको हमें हाफ़ इंच छोड़ देना है, जो हमने नाइन इंचेस मार्क किया था, और उसके नीचे से ही हमें इस प्लेट को कट करेंगे। अब हम पैटर्न को सेंटर से अलग कर लेंगे। इसी के साथ साथ हमारी फ्रंट पार्ट की कटिंग हो गई है। अभी हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो स्लीव्स के लिए हमने ऑलरेडी एट इंचेस का कपड़ा कट कर लिया था, जिसको अभी हमने डबल फोल्ड किया है और इसके बाद फोर फोल्ड करते हुए हम मार्क करेंगे। स्लीव विड्थ यहाँ पर हम सिक्स इंचेस मार्क करेंगे। कैप हाइट 3.5 इंचेस रखेंगे। स्लीव के लिए शेप बनाएँगे।
स्लीव राउंड यहाँ पर 5.5 इंचेस लेंगे, प्लस डेढ़ इंच हम सिलाई मार्जिन लेंगे। स्लीव के आर्मोल साइड हम वन इंच मार्क करते हुए फ्रंट आर्मोल के लिए शेप बनाएँगे। सभी पॉइंट्स को हम ज्वाइन करेंगे। अब हम स्लीव्स के पैटर्न को कट कर लेंगे। यहाँ पर मेन फैब्रिक में हमने सारी कटिंग कर ली है। अब ऐसे ही हमें लाइनिंग के ऊपर रखकर सभी पीसेस को कट करना है। देखिए, हमने यहाँ पर सारे कटिंग लाइनिंग के ऊपर रख कर कर ली है। ये फ्रंट पार्ट आप देख सकते हैं और हुक और आई पट्टी भी हमने कट कर ली है। ऐसे ही हमें सारे पीसेस कट करके रख लेना है। सभी पीसेस को हमने लाइनिंग के ऊपर रख कर रफ स्टिच लगानी है। यहाँ पर आप देख सकते हो लाइनिंग के ऊपर मैंने मेन फैब्रिक रखा है और इसके ऊपर मैंने रफ स्टिच लगा लिया है। फ्रंट के दूसरे हिस्से को भी हमने स्टिच कर लिया है। बैक साइड का कपड़ा हम लेंगे सीधी तरफ़ से, इसके ऊपर हमें लाइनिंग को रखना है। हम यहाँ पर हाफ़ इंच की सिलाई मार्जिन लेते हुए इसके वेस्ट लाइन को स्टिच करेंगे। कपड़े को टर्न करेंगे और ऊपर हम टॉप स्टिच लगाएँगे। इसके बाद हम लाइनिंग को उल्टे तरफ़ रखते हुए हम चारों तरफ़ रफ स्टिच लगा लेंगे। यहाँ पर हमने Stitching कर ली है। अब हम प्लीट सेट करेंगे। तो देखिए इस तरह से कपड़े को हमें सेंटर से फोल्ड करना है। सेंटर से हमें यहाँ पर 3.5 इंचेस मार्क करना है। प्लेट की लेंथ 4 इंचेस रखेंगे। हाफ़ इंच के मार्जिन लेते हुए हम प्लेट बनाएँगे। बैक साइड में हमने प्लीट बनाकर रेडी कर ली है। अब हमें स्लीव्स लेना है। स्लीव्स को सीधा लिया है, इसके ऊपर हमें लाइनिंग रखनी है उल्टा। और आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए हम इसके ऊपर स्टिच करेंगे। ऐसे ही हमें दोनों स्लीव्स बनाकर रेडी करेंगे। लाइनिंग को बाहर निकालते हुए हम इसके ऊपर टॉप स्टिच देंगे। इसके बाद हम लाइनिंग को अंदर करते हुए चारों तरफ़ स्लीव के ऊपर हम रफ स्टिच लगाएँगे। ऐसे ही हमें दोनों स्लीव्स रेडी करनी है। यहाँ पर दोनों स्लीव्स में हमारी Stitching हो गई है। अब हम फ्रंट पार्ट को लेंगे। देखिए फ्रंट पार्ट में हमें प्लेट लगानी है तो देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए हमें आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए प्लेट सेट करेंगे।
ऐसे ही हमें दूसरे पार्ट में भी स्टिच करनी है। प्लीट हमने यहाँ पर सेट कर ली है। एक बार हम इसको मेज़र करेंगे। शोल्डर से होते हुए हम यहाँ पर फुल बस्ट मेज़र करेंगे तो देखिए यहाँ पर नाइन इंचेस परफेक्ट आना चाहिए। अब हम अपनी हुक आई पट्टी अटैच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने आई पट्टी लिया है। इसकी लेंथ हमें अपनी फ्रंट पार्ट के आई पट्टी की जितनी ही रखनी है। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है। इसकी चौड़ाई फोर इंचेस मैंने रखी है। इसको हमें डबल फोल्ड करना है इस पट्टी को। फ्रंट पार्ट की उल्टे तरफ़ से हमें इसको अटैच करना है। अटैच हो चुके हैं। अब इसको फोल्ड करते हुए ऊपर की तरफ़ हमें इसके ऊपर टॉप स्टिच लगानी है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम बाद में कट कर लेंगे। यहाँ पर आई पट्टी बन चुकी है। वैसे ही हमें यहाँ पर हुक पट्टी अटैच करेंगे। ऐसे ही स्ट्रिप को लेना है। इसकी चौड़ाई दो इंच है। यहाँ पर हम एक सिंगल सिलाई लगाएँगे। ऊपर टॉप स्टिच दिया है और इस कपड़े को फोल्ड करते हुए हम अंदर की तरफ़ इसको फोल्ड करेंगे और ऊपर इसके ऊपर हम स्टिच कर लेंगे। हुक आई पट्टी हमारी बन चुकी है। अब हम बैक साइड को लेंगे सीधी तरफ़ से। इसके ऊपर हमें फ्रंट के दोनों पीसेस को उल्टा रखेंगे। शोल्डर को ज्वाइन करेंगे। शोल्डर ज्वाइन हो चुके हैं। अब हमें नेक बनानी है। तो नेक में हमें पाइपिंग लगानी है। देखो इस तरह से मैंने पाइपिंग पट्टी ली है, जिसमें एक तरफ़ से धागा लगी हुई है। धागा की साइड हमें बाहर रखनी है और आधा इंच का मार्जिन छोड़ना है। पट्टी को बाहर निकालते हुए देखिए यहाँ से धागे के नीचे से जहाँ पर स्टिच लगी हुई है, इसके ऊपर हमें किनारे से स्टिच करनी है। देखिए यहाँ पर फिनिशिंग के साथ हमारी पाइपिंग बन के आ रही है। तो ऐसे ही हमें पूरे नेक में स्टिच करनी है। यहाँ पर देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी पाइपिंग निकल के आई है। अब इस कपड़े को हमें बैक साइड में टर्न करेंगे और इसके ऊपर हमें स्टिच करनी है।
यहाँ पर नेक हमारी बन गई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पाइपिंग जो है वो कितनी फिनिशिंग के साथ नेक में अटैच हो चुकी है। अब हमें स्लीव्स अटैच करेंगे। स्लीव्स को हमें रॉन्ग साइड में लेना है। जिस तरफ़ बैक साइड का कपड़ा है उस तरफ़ हमें स्लीव्स के बैक साइड के हिस्से को रखना है और जिस तरफ़ फ्रंट का हिस्सा है उस तरफ़ हमें स्लीव्स के फ्रंट का हिस्से को रखना है। इसके बाद हम इसके ऊपर स्टिच करेंगे। ऐसे ही हमें दोनों स्लीव्स बनाकर रेडी करेंगे। यहाँ पर ब्लाउज़ में हमने स्लीव्स अटैच कर ली है। फ्रंट पार्ट में हमें बॉटम फोल्डिंग करनी है, तो इसके लिए हमें दो इंच की स्ट्रिप लेनी है। इसके ऊपर हमें इस तरह से रखते हुए स्टिच करेंगे। कपड़े को अंदर की साइड मोड़ते हुए हम इसके ऊपर स्टिच कर लेंगे। ऐसे ही हमें दोनों तरफ़ स्टिच करनी है। दोनों तरफ़ स्टिच करने के बाद हम यहाँ पर बॉडी की फिटिंग करेंगे। बहुत ही सिंपल और इजी मेथड में हमने यहाँ पर ब्लाउज़ बनाकर बताया है। जो बिगनर्स हैं वो भी चाहें तो इजीली इसको बना सकते हैं। यहाँ पर ब्लाउज़ में जो बाकी है वो हुक और आई लगानी बाकी है। इसके बाद हमारी ब्लाउज़ जो है बिल्कुल रेडी है वेयर करने के लिए। ब्लाउज़ की ये फाइनल लुक है। आप देख सकते हो कितनी फिनिशिंग के साथ हमने यहाँ पर ब्लाउज़ बना के रेडी कर ली है। बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी मेथड में इसको बनाना भी बताया है। इस मेथड से अगर आप बनाते हो तो आपका ब्लाउज़ कैसा बनता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही तो इसके प्लीज़ Like करें और हमारे channel को Subscribe करें। Thank you so much for watching.